कार्तिक चतुर्दशी यानी कि बैकुंठ चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु और भगवान शंकर की एक साथ पूजा करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु चार महीने की निंद्रा के बाद जब देवउठनी एकादशी पर जागते हैं तो फिर वो भगवान शिव की भक्ति में लग जाते हैं। और बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन भगवान विष्णु और शिव एक ही रूप में होते हैं। और ऐसा माना जाता है कि इस दिन अगर आप भगवान विष्णु और शिव की पूजा करते हैं तो आपको बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही सरल तरीका बताने वाली हूं आप लोगों को कि आप किस तरह से बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन भगवान शिव और विष्णु की पूजा कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले थोड़ी सी साफ सफाई करके आप एक चौकी बिछा लीजिएगा और देखिए उसके ऊपर ना हम इन चावलों से बनाएंगे अष्टदल कमल। आप चाहें तो अष्टदल कमल बना सकते हैं, नहीं तो खाली आप ना चावल की ढेरी भी रख सकते हैं। और देखिए मैं यहाँ पे व्हाइट कलर के चावलों से बना रही हूँ, आप चाहें तो कलरफुल चावल भी यूज कर सकते हैं। और अब इसके ऊपर हम रख देंगे हमारा दीप कलश। तो देखिए इस कलश के अंदर हमें जल भर लेना है, गंगा जल डाल के उसके अंदर हल्दी की गांठ, सुपारी और एक सिक्का रखना होता है। और इसके ऊपर हमें ना पांच पल्लव लगाने होते हैं। आप आम के, अशोक के या फिर पान के कोई भी लगा सकते हैं। तो देखिए उसके ऊपर मैंने एक कटोरी रखी है और उसमें थोड़े से चावल रख लिए हैं। आप चाहें तो तिल भी रख सकते हैं। और ये देखिए अब इसके ऊपर इस तरीके से मैं अपना दिया रख दूंगी। तो आप दिया मिट्टी का भी रख सकते हैं या फिर कोई धातु का भी रख सकते हैं। उसके बाद ये देखिए थोड़े से चावलों का आसन देते हुए हम हमारे भगवान को स्थान दे देंगे। तो ये हमने सबसे पहले जो है ना भगवान विष्णु की प्रतिमा रख ली है। उसके बाद हम शिव भगवान की सहपरिवार प्रतिमा रख लेंगे। मेरे गणेश जी जो है ना शिव मूर्ति में ही हैं, तो मैंने अलग से विराजमान नहीं करवाए हैं, लेकिन अगर आपकी मूर्ति में ना हो तो आप अलग से भी गणेश जी को बिठा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने तो यहाँ पे साथ में ही हमारे गणेश जी को बिठाया है। अब उसके बाद थोड़ा सा फूलों का आसन देते हुए हम हमारे दीपक को भी स्थान दे देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम अपना दीपक भी रख लेंगे। उसके बाद हम सर्वप्रथम अपने दोनों दीपकों को प्रज्वलित कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों दीपक प्रज्वलित कर लिए हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से हमने दीपक जला लिए हैं। और उसके बाद देखिए थोड़ा सा गंगा जल का छींटा देते हुए हम अपनी चौकी को इस तरीके से जो है ना शुद्ध कर लेंगे। उसके बाद फूलों का हार पहना दीजिएगा आप। आप चाहे तो दोनों भगवानों को अलग अलग भी पहना सकते हैं या मेरी तरह एक भी पहना सकते हैं। उसके बाद देखिए सर्वप्रथम मैं यहाँ पे चंदन का तिलक लगा रही हूँ गणपति महाराज को, शिव जी को, और मेरी मूर्ति में नीचे छोटे से शिवलिंग है तो उनको भी लगा दिया है मैंने, और भगवान विष्णु को भी हमने चंदन का तिलक कर दिया है। उसके बाद ये जो हमने अपना दीप कलश स्थापित किया है उसके ऊपर भी हम इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा ना टिक्की कर देंगे। उसके बाद देखिए हम रोली से गणपति भगवान को, माता पार्वती को तिलक करेंगे, अपने दीप कलश को तिलक करेंगे। और उसके बाद हम अपने देखिए दीप कलश के ऊपर सातिया मांड लेंगे इस तरीके से रोली से।
और उसके बाद हम ना अपने दीप कलश को के ऊपर जो हमने दीपक रखा है उसको और जो हमने पूजा में अपना दीप रखा है ना उसको, दोनों को इस तरीके से जो है ना टिक्की लगा लेंगे, उनकी पूजा कर लेंगे। और फिर आप अपने भी टीका कर लीजिएगा और जो भी पूजा में बैठे हैं उनको भी टीका कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए हम भगवान को वस्त्र रूपी कलावा अर्पण करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आप अलग अलग भी कर सकते हैं या देखिए इस तरीके से इकट्ठा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ना हमने वस्त्र रूपी कलावा अर्पण कर दिया है। उसके बाद मैं गणपति महाराज को भी इस तरीके से ये देखिए कलावा अर्पण कर रही हूँ। तो आप इस तरीके से गणपति महाराज को भी कर दीजिएगा। फूल आप चाहें तो खुले भी चढ़ा सकते हैं। उसके बाद देखिए जनेऊ मैंने सब भगवानों से छुआ के, गणेश भगवान से, शिव जी से और विष्णु जी से छुआ के यहीं रख दिया है। आप चाहें तो खोल के इन्हें पहना भी सकते हैं। उसके बाद देखिए आप जो है ना शिवलिंग पे चावल जरूर चढ़ाएं और आपके चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए। तो हमने शिवलिंग पे यहाँ पे चावल चढ़ा दिए हैं और भगवान विष्णु के ऊपर हम इस तरीके से तिल चढ़ा देंगे। देखिए आज के दिन बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन और पूर्णिमा वाले दिन चावल के दान का विशेष महत्व होता है। तिल दान का, तिल के भगवान को चढ़ाने का बहुत महत्व होता है। तो आप चावल और तिल दोनों ही पूजा में जरूर चढ़ाएं। उसके बाद देखिए अगर आप शंख रखते हैं तो अपने शंख को भी आप इस तरीके से स्थान दे दीजिएगा। उसका भी आप अच्छे से पूजन कर लीजिएगा, चंदन रोली लगा के थोड़ा सा आप उसको भी कलावा, वस्त्र रूपी कलावा अर्पण कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप उस पर भी थोड़े से फूल वगैरह रख दीजिएगा, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं ना जो हमारा शंख होता है वो भी भगवान विष्णु का ही रूप होता है, तो हमें उसका भी पूजन करना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से मैंने हमारे शंख का भी पूजन कर लिया है। उसके बाद देखिए हम इत्र लगा देंगे। तो आप चाहें तो देखिए ये जो हमने कलावा पहनाया है ना उस पर भी इत्र लगा सकते हैं, या फिर अलग से थोड़ा सा कलावा या रुई लेके उस पर इत्र लगा के भी भगवान को चढ़ा सकते हैं। तो देखिए हमने सबको इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा इत्र लगा दिया है। गणपति महाराज को, शिव जी को, विष्णु भगवान को, सबको हमने इस तरीके से जो है ना इत्र लगा दिया है। और ये देखिए अब हमने अपने दीपक को भी फूल चढ़ा दिया है। आप दीपक का भी पूजन कर दीजिएगा अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने अपने दीपक को भी फूल चढ़ा दिए हैं। अब ये देखिए पंचमेवा ली है मैंने यहाँ पे। पंचमेवा का भी हम सभी भगवानों को भोग लगा देंगे। उसके बाद आप अपनी चौकी पर ही यहाँ पे रख दीजिएगा। और उसके बाद जो भी आपने फल लिए हों पूजा में, दो, पाँच, सात जितने भी लिए हों, उन सब का भी आप भगवान को भोग लगा दीजिएगा और इस तरीके से चढ़ा दीजिएगा। तो देखिए गणपति भगवान को, भगवान विष्णु को जो है केले बहुत पसंद है, तो उनको केले का, सेब का इस तरीके से आप भोग लगाइएगा। सिंगाड़े हुए, शकरकंदी हुई, ये सभी ना कार्तिक मास में बहुत विशेष महत्व रखते हैं, तो आप इनका भी भोग जरूर लगाइएगा। और आंवले तो दान करना जरूरी ही है आपको, जो है ना कार्तिक मास में आंवले दान का विशेष महत्व बताया जाता है। तो इस तरीके से आप अपनी पूजा में ना आंवले जरूर रखें। तिल हुए, आंवले हुए, बहुत ज्यादा महत्व होता है इनका कार्तिक के महीने में। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये पताशे लिए हैं मैंने, उनसे भी मैंने भोग लगा दिया है सभी भगवानों को।
और ये मैंने लिया है गुड़ और चना। तो अगर आप चाहें तो कोई भी पीले रंग की मिठाई ले सकते हैं या कोई भी मिठाई ले सकते हैं, या देखिए इस तरीके से ना गुड़ और चने का भी भोग लगा सकते हैं। और ये मैंने भगवान विष्णु के लिए सारे प्रसाद में तुलसा दल रख के भोग लगा दिया है, क्योंकि बिना तुलसा दल के हमारे भगवान विष्णु कोई भी प्रसाद ग्रहण नहीं करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़े से तिल जो है ना वो पूजा में भी रखेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने थोड़े से तिल चढ़ा दिए हैं, क्योंकि तिल दान का जैसे कि मैंने आपको बताया विशेष महत्व होता है। उसके बाद हम कुछ दक्षिणा जरूर रख देंगे हमारी पूजा में, तो यहाँ मैंने कुछ दक्षिणा रख दी है। उसके बाद देखिए बैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन दीपदान किए जाते हैं और ये चौदह दीपदान करने होते हैं। और ये दीपदान कहाँ करने हैं, कैसे करने हैं और कब करने हैं, बहुत ही विशेष महत्व होता है। उसकी मैं सेपरेट से एक वीडियो बना दूंगी क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी नहीं तो ये वीडियो, तो आप उसकी वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी। और उसके बाद देखिए हम धूप लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने घर की बनी हुई धूप ली है, गाय के गोबर की, और ये देखिए बिल्कुल भी कालक नहीं होती है इसे लगाने से मंदिर में। और ये कैसे बनानी है इसकी वीडियो चैनल पे है, आप ज़रूर एक बार चेक कीजिएगा, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी और बहुत ही मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट में ये बनके तैयार हो जाती है। तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने धूप दीप दिखाते हुए कपूर से भगवान जी की आरती कर ली है। आप भगवान विष्णु की, भगवान शंकर की आरती कर लीजिएगा, अपने दीपों की आरती कीजिएगा, दीप कलश की आरती कीजिएगा और इसी तरीके से आप जो है ना अच्छे से आरती कर लीजिएगा। उसके बाद हम यहाँ पे आरती करने के बाद कथा सुनेंगे। तो देखिए कुछ दाने ले लीजिएगा आप हाथ में, चाहे तो चावल के ले लें, चाहे तो तिल के ले लें, साथ में आप कुछ फूल ले सकते हैं। और उसके बाद यहीं पर बैठकर हम कथा कर लेंगे। कथा का वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगा, आप उसे भी ज़रूर देख लीजिएगा। और देखिए कथा सुनने के बाद जो है ना आप अपने दोनों हाथों को जोड़कर भगवान से क्षमा याचना करेंगे कि अगर हमसे कोई भी त्रुटि हो गई हो, हमारी पूजा में कोई भी कमी रह गई हो, तो वो उसके लिए हमें क्षमा कर दें। और उसके बाद ये जो आपने हाथ में दाने और फूल लिए हैं वो आप भगवान के आगे छोड़ देंगे। तो देखिए इसी तरह से बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि आप बैकुंठ चतुर्दशी की पूजा कैसे कर सकते हैं और दीपदान कैसे करने हैं, उसकी वीडियो चैनल पे आ जाएगी, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय सिया राम लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि किसी के काम आ सकें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।